आप सबको मेरा नमस्कार, जयभीम दोस्तों। आज मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि हरियाली तीज व्रत हम लोग कैसे करते हैं और इसमें क्या-क्या करना होता है। दोस्तों, वो व्रत के दिन ना सुबह जल्दी उठकर घर के सारे काम निपटाकर हमें नहा धोकर दुल्हन की तरह तैयार होने के बाद में हम लोग नदी या घाट पर जाकर सभी महिलाएं अपनी अपनी जोड़ी बनाकर बहनें बाकी पानी से रेत को निकालती है और जिसे गौर कहते हैं। और दोस्तों, एक टोकनी या थाल में ना इसे इकट्ठा कर लेते हैं। फिर घर में आकर उस रेत का पिंड जो शिव भगवान को न, का होता है वैसे हम लोग पिंड बनाते हैं। फिर शिवलिंग जिसे बोलते हैं ना, हम सभी बहनें मिलकर बनाती है। और एक चौरंग होता है जो लकड़ी का होता है, उस पर रख कर ना केले के पांच पत्ते लेते हैं, उससे ना हम लोग फिर मंदिर बनाते हैं। उस मंदिर में ना शिवलिंग बनाकर एवं पूजा सामग्री सब रखकर हम लोग पूजा की सारी तैयारी कर लेते हैं और फिर ना हम लोग सब अपने अपने घर वापस चले जाते हैं। यह किसी भी एक घर में न होता है, क्योंकि न, सब अपने अपने घर में नहीं करते हैं, लेकिन किसी एक के घर में करते हैं, सभी लोग इकट्ठे होती है ना तो ज़्यादा अच्छा लगता है। शाम के समय में फिर सभी महिलाएं अपने अपने घर से अच्छी दुल्हन की तरह फिर सजती है और सजी हुई थाल के साथ में उस मंदिर में प्रवेश करती है दोस्तों। और पूजा करके सारी सामग्री मंदिर में चढ़ाने के बाद में ना आरती करते हैं हम लोग। पाँच या सात आरती सुबह तक हमें करनी होती है, इसलिए रात भर वही रहना होता है मंदिर में, जहाँ हमें सबको मिलकर आरती करनी होती है। अब रात में जागना है तो पहले व्रत की कथा पढ़ते हैं और फिर ना हम लोग भजन और गीतों से समा बांधते हैं। समय समय पर हम लोग ना फिर आरती भी करते हैं और कैसे समय निकल जाता है पता ही नहीं चलता है दोस्तों। ऐसी मान्यता है कि निर्जला व्रत रखने से भगवान शिव एवं गौरी माता का पूजन और भजन कीर्तन करते हैं ना तो सारी मनोकामना पूर्ण होती है। महिलाएं ना रात भर जाकर पूजा अर्चना करती है और दूसरे दिन फिर वही प्रक्रिया रहती है कि सुबह घर जाओ और अच्छे अच्छे नए पकवान बनाओ और उसके बाद में फिर पूरा खाना हम लोग ना थोड़ा थोड़ा करके सब लोग वहाँ पर आते हैं और फिर पूजा करते हैं। और जो भी हमने सामग्री जो चढ़ाई होती है ना, उसको फिर हम लोग अपनी अपनी तरह से, अब याद तो रहता नहीं है क्योंकि सबकी सामग्री एक साथ में रखी रहती है ना, तो कुछ भी समझ में नहीं आता है कि किसकी कौन सी है, लेकिन फिर भी अंदाजे से हम लोग वो सामग्री निकालते हैं और फिर ना घ उस घट को वही नदी घाट पर जाकर ना हम लोग विसर्जित करते हैं। और जो नए नए हम पकवान बनाते हैं ना, जो पूजा करते हैं, उसी से हम लोग घाट पर जाकर फिर व्रत को तोड़ते हैं। इस प्रकार से ना तीज व्रत होता है दोस्तों, और बहुत एंजॉय करती है महिलाएं, क्योंकि साल भर ना तीज व्रत का वेट करती है। और जैसे तीज व्रत होता है, बहुत कठिन व्रत माना जाता है इसको सुहागन महिलाओं को। और उसी प्रकार ना जैसे अपना जो करवा चौथ होता है, ये भी इसी प्रकार से हम लोग मनाते हैं। और ये सुहागन महिलाएं ही करती है ना। तीज का व्रत सबसे ज़्यादा मान्यता उन्हीं लोगों को दी जाती है कि सुहागन महिलाएं अपने पति के लिए करती है करके। तो इस प्रकार से हम लोग Teeja का व्रत करते हैं दोस्तों, और बहुत अच्छा भी लगता है हमें, और बहुत एकदम खुशी का ही माहौल रहता है जब हम लोग उपवास रहते हैं, नए कपड़े पहनते हैं और पूरा घर का माहौल इतना खुशनुमा रहता है ना कि बहुत अच्छा लगता है। तो इस प्रकार से हम लोग Teeja का व्रत करते हैं दोस्तों। और फिर ना उसी दिन गणेश स्थापना की तैयारी शुरू हो जाती है। अगर कोई गणेश जी अगर बिठालते हैं, सब लोग तो नहीं बिठालते हैं, कभी-कभी चौक पर बैठते हैं जैसे सार्वजनिक बोलते हैं, और कई लोग ना अपने घर में भी बिठा लेते हैं। तो इस प्रकार से फिर हमें दस दिन और व्रत एवं पूजा का लाभ मिलता है दोस्तों। यह दोनों जो होते हैं ना त्यौहार, ये साथ-साथ में ही आते हैं, इसलिए हमें ना बहुत खुशी होती है और बड़े उत्साह के साथ में हम लोग इन त्योहारों को एंजॉय करते हैं दोस्तों। तो आज का मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसे लगा कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों, और लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। Thank you, नमस्कार, जयभीम।